प्रिय छात्र छात्राओं, अरस्तु के बारे में हमने अरस्तु के अब तक अरस्तु के सिद्धांतों के बारे में हमने काफ़ी विचार किया है अब तक। अरस्तु को राजनीतिक विज्ञान में प्रथम राजवैज्ञानिक के नाम से संबोधित किया जाता है कि अरस्तु को ये कहा जाता है कि वो पहला राजनीतिक वैज्ञानिक था यूनानी सिद्धांतों में, जिसको <clears throat> जिसने वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग किया। उसके किस तरह उसे प्रथम राजवैज्ञानिक माना जाता है, इसके बारे में पॉलिटिक्स में उसने जो निष्कर्ष निकाले, उसे तुलनात्मक और वैज्ञानिक पद्धति का उसने सहारा लिया। क्यों उसे प्रथम राजवैज्ञानिक कहा जाता है? कि पॉलिटिक्स में उसने जो भी निष्कर्ष निकाले, वो तुलनात्मक और उसने वैज्ञानिक पद्धति का उसमें सहारा लिया। उसने एक सौ अट्ठावन संविधानों का अध्ययन और विश्लेषण करने के बाद में सिद्धांत का निरूपण किया। उसको क्यों कहा, दूसरा कारण जैसे वो प्रथम राजवैज्ञानिक जिसे माना जाता है कि पाश्चात्य जगत में सर्वप्रथम राज्य के जो संपूर्ण सिद्धांतों का प्रतिपादन उसने किया। सर्वप्रथम राज्य के जन्म, उसका विकास, उसके स्वरूप, संविधान की रचना, सरकार का निर्माण, नागरिकता, कानून, न्याय पर उसने अपने सुगठित विचार प्रस्तुत किए, जिन्हें ठुकराना आज भी कठिन है। उसके विचार सार्वकालिक हैं। आज की परिस्थितियों में भी उतने ही अनुकूल है उसने जो सिद्धांत दिए, जो कि उस समय की परिस्थितियों के अनुकूल थे। इसीलिए उसे प्रथम राजवैज्ञानिक का दर्जा दिया गया। तीसरा कारण कि मनुष्य राजनीतिक प्राणी है। ये अमर वाक्य राजनीतिक विज्ञान में हमेशा अमर रहेगा। इस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? अरस्तु ने। अरस्तु ने ही कहा सबसे पहले कि मनुष्य राजनीतिक प्राणी है। और आज भी हम देखते हैं तो राजनीतिक विज्ञान में व्यक्ति को राजनीतिक प्राणी ही हम माना जाता है। और <clears throat> एक और कारण, आगमनात्मक पद्धति अपनाकर वैज्ञानिक स्वरूप के विकास का मार्ग उसने प्रशस्त किया। राज्य के जो मध्यम मार्ग का सिद्धांत देकर अरस्तु ने अपनी वैज्ञानिक सूझबूझ का परिचय दिया। राज्य विकास में बाधा, असंतुलन है और ये उसने माना, इसलिए मध्यम मार्ग को अपनाना ही सर्वश्रेष्ठ तरीका है। ये सबसे पहले वैज्ञानिक ढंग से अरस्तु ने ही हमें सिखाया और मध्यम मार्ग इस असंतुलन को पाटने का प्रयास कर सकता है। ये अरस्तु के विचार थे जो आज भी उतने ही प्रासंगिक हैं। एक और कारण कि अनेकता में एकता का सिद्धांत देकर स्वतंत्रता और सत्ता के बीच सामंजस्य स्थापित किया, उसकी वैज्ञानिक सोच का ही ये परिणाम था कि उसने अनेकता में एकता का सिद्धांत दिया, स्वतंत्रता और सत्ता के बीच में संतुलन बनाने का काम किया, स्थापित करने का कार्य किया। उसके सिद्धांतों, उसने हमेशा इस बात पर ज़ोर दिया कि स्वतंत्रता भी ज़रूरी है, लेकिन सत्ता और स्वतंत्रता मतलब व्यक्ति और सत्ता के बीच में शक्ति का परस्पर संतुलन होना चाहिए। कानून की संप्रभुता के सिद्धांत का प्रतिपादन करके कानून के जो सिद्धांत है उसका भी अरस्तु ने प्रतिपादन किया। शासन के तीनों अंगों पर प्रकाश डालकर उसने वैज्ञानिकता का भी निरूपण किया। हमें ये स्वीकार करना होगा आज भी कि अरस्तु की यह खोज ही भविष्य के में शक्ति पृथक्करण, नियंत्रण और संतुलन के सिद्धांत का आधार बनी, जो कि अमेरिकी संविधान की जो हम विशेषताएँ आज देखते हैं, शक्ति पृथक्करण है, नियंत्रण और संतुलन का सिद्धांत है, ये इस बात की खोज उसने, अरस्तु ने उसी समय कर ली थी जब उसने निरंतर एक सौ अट्ठावन संविधानों का अध्ययन किया था। नागरिकता की व्याख्या उसने आधुनिक समय में उतनी प्रासंगिक है उसकी, इसे हमें मौलिक मानना चाहिए। संविधान का, संविधानवाद का हम उसको प्रणेता मान सकते हैं कि उसके द्वारा दी गई संविधानों की व्याख्या और वर्गीकरण आज भी उतना ही महत्वपूर्ण है। अरस्तु का मिश्रित शासन व्यवस्था का आदर्श आज भी अनुकरणीय है। ब्रिटेन की शासन व्यवस्था इसका सबसे बड़ा उदाहरण है कि ब्रिटेन में तीनों शासन व्यवस्था हमें देखने को मिलती है, एक तंत्र राजतंत्रीय, कुलीन तंत्रीय और लोकतंत्रीय। रा, राजतंत्रीय व्यवस्था के रूप में राजा विद्यमान है, भले ही उसके पास शक्तियाँ न हो। कुलीन तंत्रीय संस्था के रूप में लाड सभा जो उसके संसद का द्वितीय सदन है वो विद्यमान है, और प्रजातंत्र का जो प्रतिनिधित्व करती है संस्था लोक सदन, वो भी वहाँ पर विद्यमान है। तो तीनों रूप हमें ब्रिटेन के संविधान में दिखाई देते हैं, जिसका कि अरस्तु ने मिश्रित शासन व्यवस्था के जो आदर्श था के रूप में उसको निरूपित किया था। लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा का वो जनक माना जाता है। अरस्तु का न्याय सिद्धांत आज भी प्रजातंत्री शासन व्यवस्थाओं में प्रासंगिक है। शिक्षा को राज्य के विकास में उसने महत्वपूर्ण माना। संविधान और राज्य के प्रति निष्ठा उत्पन्न करने के में शिक्षा की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, ये उसने उसी समय स्थापित कर दिया था इस सिद्धांत को। तो इन्हीं सिद्धांतों के आधार पर हम कह सकते हैं कि वो राजनीतिक विज्ञान में प्रथम राजवैज्ञानिक था जिसने वैज्ञानिक आधार पर राजतंत्रीय वो विभिन्न जो संविधान है उनका वर्गीकरण किया, उसने न्याय व्यवस्था को पर विचार व्यक्त किए, उसने संपत्ति पर अपने विचार दिए, उसने सरकारों के निर्माण किस तरह होना चाहिए इस पर अपने विचार दिए। तो इसलिए उसे हम राजनीतिक विज्ञान में प्रथम राजवैज्ञानिक के रूप में संबोधित करते हैं। एक और हम इस पर अरस्तु के बारे में हम चर्चा करना चाहेंगे कि अरस्तु के जो जितना भी उसने अपना दर्शन दिया है, उसके दर्शन में यूनानी तत्व कौन से थे और शाश्वत तत्व कौन से थे। कि यूनानी तत्वों का हम कुछ बिंदुओं के आधार पर अध्ययन करेंगे कि कौन कौन से यूनानी तत्व थे। कि नगर राज्यों पर शासन केंद्रित चिंतन था उसका सारा, नगर राज्य की जैसी परिस्थितियाँ थी उसी आधार पर उसने अपना चिंतन दिया। यूनानियों की श्रेष्ठता उसके मन में सदैव बसी रही। उसने हमेशा ये माना कि यूनानी जाति ही सर्वश्रेष्ठ जाति है और शासन करने योग्य है। उसने दास प्रथा का समर्थन किया, क्योंकि यूनान में उस समय दास प्रथा राज राज व्यवस्था का एक आवश्यक अंग थी। दास प्रथा के जो यूनानी संस्कृति का जो भव्य प्रसाद था वो किस पर खड़ा था? दासों की अथक मेहनत पर ही खड़ा था, तो इसलिए उसने दास प्रथा का समर्थन किया। व्यापार से उसने घृणा की, क्योंकि मनुष्य में के लिए किए गए व्यापार को उसने घृणित माना। सूदखोरी की उसने निंदा की। श्रमिकों, कृषकों और शिल्पियों के प्रति घृणाहीन भावना उसमें थी। राज्य द्वारा संचालित शिक्षा की उसने बात करी। तो ये सारे ऐसे तत्व थे जो यूनान की तत्कालीन परिस्थितियों के आधार पर उसने दिए। तो अरस्तु के चिंतन में हमें यूनानी तत्व भी दिखाई देते हैं। कुछ शाश्वत तत्व जिसके कारण उसे प्रथम राजवैज्ञानिक माना गया, वो शाश्वत तत्व भी अरस्तु के चिंतन में थे, जिनका भी हम कुछ बिंदुओं पर उसके आधार पर हम अध्ययन करेंगे। जैसे कि राज्य एक स्वाभाविक और सर्वोत्तम संस्था है, ये शाश्वत तत्व है। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, ये भी शाश्वत तत्व है। मन, व्यक्ति की स्वतंत्रता राज्य की सत्ता में सामंजस्य होना चाहिए, चाहे वो कानून के आधार पर हो, चाहे व्यक्तियों की आपसी समझ के आधार पर हो, लेकिन ये भी हमें शाश्वत तत्व है। आज भी हम ये मानते हैं कि स्वतंत्रता और राज्य की सत्ता में सामंजस्य होना चाहिए। कानून की प्रभुता में उसका विश्वास था, आज भी हम कानून की प्रभुता में विश्वास करते हैं। सरकार के तीन अंगों का जो उसने वर्णन किया, आज भी हम विभिन्न देशों में सरकार के तीनों अंगों को ही देखते हैं। मध्यम मार्ग, शक्ति पृथक्करण का जनक हम उसको मान सकते हैं। संवैधानिक प्रजातंत्र का के बारे में उसने विचार व्यक्त किए। संप्रभुता पर उसने अपने विचार व्यक्त किए। राजनीति पर आर्थिक प्रभाव क्या होता है उस पर भी उसने अपने विचार व्यक्त किए। जनमत का, जनमत को उसने सदैव महत्वपूर्ण माना। आज भी शासन व्यवस्थाओं में जनमत ही, लोकतंत्रीय व्यवस्थाओं में जनमत ही सारी व्यवस्थाओं, सबका शासन व्यवस्थाओं का आधार है। व्यक्तिवाद पर विचार किया उसने, व्यक्तिगत संपत्ति का भी समर्थन किया तो सार्वजनिक संपत्ति का भी उसने समर्थन किया। आगमनात्मक पद्धति का उसने समर्थन किया। तुलनात्मक पद्धति आज आज भी यदि राजनीतिक विज्ञान में हम अध्ययन करते हैं तो इन पद्धतियों का सहारा लेते हैं। संविधानवाद जो आज राजनीतिक विज्ञान में एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है, जिसके आधार पर संपूर्ण शासन व्यवस्थाएँ संचालित होती है, उस संविधानवाद का भी अरस्तु ने ज़िक्र किया। तो ये ऐसे शाश्वत तत्व थे, ऐसे तत्व जो आज भी हमें अरस्तु के जो सिद्धांत थे, वो आज भी उतने ही प्रासंगिक हैं। ये उसके ऐसे शाश्वत तत्व हैं जो हमेशा विद्यमान रहेंगे। धन्यवाद।